आज जो हादसा ऋषभ पंत के साथ हुआ वो किसी के साथ भी हो सकता है। अच्छी बात यह रही कि इस हादसे में ऋषभ पंत की जान बच गई। सर्दियों के मौसम में सड़कों पर विजिबिलिटी और दूसरी दिक्कतें भी काफी ज्यादा बढ़ जाती हैं। बात सिर्फ सर्दी के मौसम की नहीं है, अगर आप सेफ्टी ड्राइविंग नहीं कर रहे हैं, सेफ ड्राइविंग नहीं कर रहे हैं, तो सड़क हादसे की आशंका हमेशा बनी रहती है। भारत उन देशों में है जहां सबसे ज्यादा सड़क हादसे होते हैं। हाल ही में सरकार ने सड़क हादसों पर आंकड़े भी जारी किए थे और इनके मुताबिक 2021 में डेढ़ लाख से ज्यादा लोगों की सड़क हादसे में मौत हुई और यह आंकड़ा तब और बढ़ जाता है जब लोग हेलमेट और सीट बेल्ट पहनने में लापरवाही बरतते हैं। सरकारी आंकड़े बताते हैं कि 2021 में कुल सोलह लोग सीट बेल्ट नहीं लगाने की वजह से सड़क दुर्घटनाओं में मारे गए। वहीं हेलमेट ना पहनने की वजह से छियालीस हजार पाँच सौ तिरानवे लोगों की मौत हो गई। आंकड़ों से साफ है कि अगर हेलमेट और सीट बेल्ट जैसे सुरक्षा उपकरणों का ईमानदारी से इस्तेमाल किया जाए तो आंकड़ों, मौत के आंकड़ों में काफी हद तक कमी आ सकती है। आ, इसे लेकर यातायात के नियम भी बने हुए हैं। ये नियम आपकी यात्रा को सुरक्षित बनाते हैं। यातायात नियमों का पालन करना हमेशा वाहन चलाने वाले व्यक्ति के पक्ष में होता है। इसका उल्लंघन आपके लिए भारी पड़ सकता है। लेकिन इसके अलावा ड्राइविंग में किन-किन बातों का ध्यान रखना है, नियम अलग हैं और उन नियमों का पालन करना तो अनिवार्य है ही, लेकिन उसके बावजूद कई बार हादसे हो जाते हैं और कई बार ये चालक के भी आ, वश की बात नहीं होती। जैसे ऋषभ पंत के साथ आज हुआ, उन्हें झपकी आ गई, उन्होंने खुद बताया। ऐसे में अगर हादसा कोई हो जाए आ, तो उस, उस वक्त उस दौरान क्या करना चाहिए और इस तरह के हादसों को आखिर रोका कैसे जाए। एक तो प्रॉपर नींद भी लेनी चाहिए, प्रॉपर आराम भी करना चाहिए अगर आप ड्राइव पर जा रहे हैं, और ख़ास तौर से सर्दियों के मौसम में जैसे कोहरा वगैरह की प्रॉब्लम होती है, उस दौरान भी कई हादसे हो जाते हैं। तो आज थोड़ा सा ठहर कम हम थोड़ा सा समझने की कोशिश करेंगे कि एक सेफ ड्राइविंग के लिए क्या-क्या होना ज़रूरी है। और इस पर चर्चा के लिए इस वक्त हमारे साथ एक्सपीरियल के को फाउंडर और ऑटो एक्सपर्ट अविक चट्टोपाध्याय जी जुड़ चुके हैं। अविक जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका। आ, पहले तो ऋषभ पंत का जो आज एक्सीडेंट हुआ है बड़ा दुखद हुआ। आ, गनीमत ये रही, शुक्र ये रहा कि वो बाल बाल बच गए। आपको प्रथम दृष्टया नजर क्या आता है, क्योंकि स्वीकारोक्ति एक तरह से जो मीडिया में हमने खबरें आई हैं उनके हवाले से यही है कि ऋषभ ने बताया कि उनको झपकी आ गई थी। आप क्या हिदायत देंगे? आजकल सर्द मौसम भी है, अर्ली मॉर्निंग ड्राइव्स भी लोग कर ही रहे हैं, लोगों को आना जाना है ही, कोहरा भी होता है, आप किस तरह की सलाह देंगे आम लोगों को?
देखिए, ये विंटर के टाइम पे सर्दी के मौसम में ड्राइव करना वैसे ही एक चैलेंज होता है, स्पेशली नॉर्थ इंडिया में। हालांकि साउथ में इतना इतना चैलेंज नहीं होता, लेकिन जहां पर भी पहाड़ है वहां पर फॉग होगा, वहां पे मिस्ट होगा। तो मैं तो यही बोलूंगा कि एक एक आम इंसान, आप सबसे पहले सर्दी के मौसम में आप रात में तो ड्राइव करिएगा ही मत, कभी रात नाइट ड्राइविंग नहीं करनी चाहिए, ठीक है। दूसरी बात है कि अगर आप अर्ली मॉर्निंग ड्राइव कर रहे हैं तो उससे पहले आपको काफी लंबा एक स्लीप करना चाहिए, आपको नींद लेनी चाहिए, जिससे कि जब आप उठें तो यू आर एब्सोल्युटली फ्रेश.
अब ऋषभ पंत ने जो बोला है कि वो ही dozed off at the wheel, इसका मतलब ऑब्वियसली नींद हुई नहीं थी पूरी, या तो काफी सारा काम करके high level of stress strain से गुजर के फिर उन्होंने गाड़ी का स्टीयरिंग व्हील पकड़ा, फिर वो ड्राइव कर रहे थे, और किस स्पीड पर ड्राइव कर रहे थे वो तो जब अगर कोई एनालिटिक्स मिले उस गाड़ी से, हालाँकि गाड़ी पूरी बुरी तरह से जल गई है कंप्लीटली, फिर मालूम चलेगा कि किस स्पीड से, लेकिन सीसीटीवी का कवरेज से जो नजर आता है काफी हाई स्पीड पे गाड़ी चल रही थी। और ये चीजें टिपिकली अवॉइड करनी चाहिए। मतलब विंटर के टाइम पे सबसे पहले नाइट ड्राइविंग ना करें। सेकेंडली, स्पीड जो आप नॉर्मली समर के टाइम पे ड्राइव करते हो उससे एटलीस्ट एटलीस्ट 35 से 40% कम कर दें। कॉन्शियसली आपको ये करना पड़ेगा। और थर्डली, अगर आप ऐसे लॉन्ग ड्राइव पे जा रहे हो तो फिर आपको उससे पहले काफी मतलब प्रॉपर स्लीप लेनी चाहिए, जिससे कि बॉडी में कोई टायर्डनेस ना हो।
एब्सोल्युटली सर, आपने बिल्कुल सही कहा। और क्योंकि देखिए अब जब हम इस तरह की बातों पे जब हम चर्चा करते हैं तो थोड़ा सा कई लोगों को ये भी लग सकता है कि देखिए किसी का एक्सीडेंट हो गया और वहाँ से जो है आप ज्ञान दे रहे हैं बाकी लोगों को। लेकिन देखिए हमारा काम है कि सबक लेना और आपको थोड़ा सा बाखबर करना कि हम इस तरह के हादसों से सबक क्या ले सकते हैं। जब साइरस मिस्त्री साहब का निधन हुआ उसके बाद से आपने देखा होगा कि सीट बेल्ट लगाने को लेकर, बाकी चीज़ों को लेकर कितनी जागरूकता आई है। हालाँकि ऐसा नहीं है कि हमें किसी हाई प्रोफाइल सेलिब्रिटी का वेट करना चाहिए सीख लेने के लिए। हमारे आए दिन आसपास आम लोग मारे जा रहे हैं, हमें हर एक्सीडेंट से सबक लेना है और कैसे वो एक्सीडेंट कम हो पाए, हमें इस दिशा में काम करना है। लेकिन उसके बावजूद ये जो सर मैं अक्सर सुनता हूँ, बहुत सारे लोग ये कहते हुए सु, सुनने में आता है कि फलाना एक्सीडेंट हो गया क्योंकि ड्राइवर को झपकी आ गई। अब आप क्या कहेंगे सर, ये थोड़ा सा जिम्मेदारी ये भी लेनी चाहिए कि आप प्रॉपर रेस्ट करें, क्योंकि आपके साथ साथ आपके साथ जो दूसरी सवारियां और सड़क पे जो दूसरे लोग हैं, सामने से आ रही गाड़ियां हैं, राहगीर हैं, उनकी जिंदगी का भी मसला है, इसलिए रेस्ट तो लेना ही पड़ेगा सर अगर आप ड्राइव कर रहे हैं, थोड़ी जिम्मेदारी का काम।
एब्सोल्युटली, रेस्ट तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, स्पेशली जब आप लॉन्ग ड्राइव पे जा रहे हो। एक और चीज मैं ये कहूंगा कि अगर आप लॉन्ग ड्राइव पे जा रहे हो, typically in winters in North India, तो आप तो आपको you must have another driver with you. अगर आपको नींद आ जाए तो आप गाड़ी साइड पे लगाइए, पानी पीजिए, मुंह को धोइए और दूसरे ड्राइवर को बताइए कि अब आप चलाइए for the next one hour. ये बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे आपने एकदम सही बोला कि ये सिर्फ खुद की खुद का मतलब जान को जोखिम नहीं डालना होता है, बाकी लोगों का भी।
एब्सोल्युटली
ये तो ये एक केस था जहां पे उनको खुद एक्सीडेंट हुआ, लेकिन अगर वो किसी और व्हीकल को मारते फिर उन लोगों की जान भी जा सकती थी। जैसे आपने आंकड़े सुनाए हैं, सिर्फ सीट बेल्ट नहीं पहनने से और हेलमेट नहीं पहनने से अगर लोग वो पहन लेते तो साठ हजार जानें बच जाती ना।
एब्सोल्युटली सर।
इंजरी होती शायद, लेकिन जानें बच जाती।
हालांकि सर आज एक बड़ा वियर्ड सा ऑब्जर्वेशन, में वियर्ड इसलिए कह रहा हूं क्योंकि हम जो कहते हैं कि सीट बेल्ट लगाइए, कभी-कभी देखिए जिंदगी आपके साथ किस तरह से बिहेव करेगी कोई नहीं जानता। अब आज जो मैं पढ़ रहा हूं, मैं सिर्फ मीडिया रिपोर्ट्स का हवाला दे रहा हूं, मैं इसकी पुष्ट जानकारी मेरे पास नहीं है, ना ही Zee Business इसकी पुष्टि कर रहा है, लेकिन जो मीडिया की रिपोर्ट्स आई हैं उनमें एक पुलिस वाले का बयान छापा गया है और उसमें यह कहा जा रहा है कि ऋषभ पंत इसलिए निकल पाए शीशा तोड़ के क्योंकि उन्होंने सीट बेल्ट नहीं लगा रखी थी, और अगर वो सीट बेल्ट शायद लगाए हुए होते तो शायद वो फंस जाते या थोड़ी सी भी लेट होती तो शायद हादसा बड़ा हो सकता था। लेकिन इस मामले में सिर्फ हम यही कह सकते हैं सर, क्योंकि सीट बेल्ट की अहमियत कम नहीं हो जाती, यही कह सकते हैं कि लकी रहे ऋषभ।
एब्सोल्युटली, ये बोलना कि वो बच गए क्योंकि सीट बेल्ट नहीं पहने थे, ये मैं कहूंगा कि ये ठीक है, फैक्चुअल है कि नहीं, इट इज क्वाइट, ये किसी को नहीं मालूम, लेकिन ये जरा इरेस्पॉन्सिबल सा स्टेटमेंट है क्योंकि इससे लोगों का जो एक माइंडसेट है सीट बेल्ट ना पहनने का, वो उसको और बढ़ावा देता है।
हम्म हम्म हम्म
सीट बेल्ट पहनना बहुत ही जरूरी है। Seat belt is basically what is called a passive safety system. मतलब अगर आपका एक्सीडेंट हुआ, अब इतना ज्यादा एक्सीडेंट होने का भी जरूरत नहीं है, अगर छोटा सा एक्सीडेंट, अगर 25 किलोमीटर पर आवर की स्पीड पे भी अगर आपका एक्सीडेंट हुआ तो सीट बेल्ट आपकी जान बचाती है।
बिल्कुल,
तो तो ये ये बहुत इंपॉर्टेंट है ये सीट बेल्ट पहनना, और सिर्फ ड्राइवर का नहीं, अभी तो रियर पैसेंजर्स को भी सीट बेल्ट पहनना चाहिए।
Absolutely absolutely
And and helmets, not only the rider but also the co rider.
Absolutely बिल्कुल। तो ये बिल्कुल स्टेटमेंट को वही कि किस पर्सपेक्टिव में लेना है, लेकिन पूरे अगर आप नटशेल में देखेंगे तो सीट बेल्ट तो आपको हर हाल में लगाना ही है, क्योंकि आंकड़े बताते हैं कि सीट बेल्ट आपकी ज़िंदगी को किस कदर बचा सकती है। अब थोड़ा सा ये जो सीख की बात हो गई, नसीहत की बात हो गई, अब थोड़ा सा अगर आज हादसे का एनालिसिस करें तो आप अचानक से एक चीज़ ऑब्जर्वेशन जो समझ में आया और जिससे ये ये ज़्यादा थोड़ा सा चिंता हो गई, अचानक से गाड़ी में आग लग गई सर, ये इसका क्या कारण है? अक्सर हमने देखा है कि इस तरह के एक्सीडेंट्स के बाद गाड़ी में आग लगना थोड़ा रेयर होता है, लेकिन आग लगने के बाद गाड़ी एकदम से खाक हो गई, क्या इसका वजह आप मानते हैं सर?
हाँ, ये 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 तो जब इसका पूरा जब इन्वेस्टिगेशन होगा तब एक्चुअली मालूम चलेगा, लेकिन मैं जो सोचता हूँ the only way could be, क्योंकि एक सबसे पहले this has to be a high speed accident, secondly क्योंकि ये गई over the divider and the divider was metal, मुझे जो लगता है कि फ्यूल टैंक इससे कट गया था।
Okay.
Okay, and because the fuel tank got cut and it was high speed and the high impact and high friction, The temperature went up so much because of the impact of the of the crash and then the somersaulting of the vehicle that the vehicle caught fire. नहीं तो ये आ, ये होना तो मतलब it's it is a freak accident very frankly.
हम्म हम्म।
इस टाइप का एक्सीडेंट एक फ्रीक एक्सीडेंट है और वेरी फ्रैंकली ऋषभ पंत का बचना भी काफी फ्रीक बचना है, क्योंकि well he is alive and and all of us wish him the best of health and the best of recovery. But whatever mistakes whatever mistakes उन्होंने करी हैं वो उनको कभी रिपीट नहीं करना चाहिए।
Absolutely. बिल्कुल, वो उससे सीख लेंगे ही स्वाभाविक रूप से। लेकिन एक चीज़ की हमें बड़ी खुशी है और इसमें ऋषभ पंत की दाद देनी होगी कि फाइटर की तरह उन्होंने इस हादसे से बाहर आने की कोशिश की। इतना इतना इंजरी उनको हो गया था, थैंक्स टू हिज फिटनेस. मैदान पर जो फिटनेस होती है उसका आप छोड़ दीजिए, लेकिन जो रियल लाइफ में फिटनेस चाहिए होती है वो स्ट्रेंथ, वो फिटनेस, वो मेंटालिटी, वो स्टेबिलिटी, वो दिखाया आज ऋषभ पंत ने। और एक हीरो की तरह, हम तो कहेंगे हीरो की तरह वो बाहर निकले, खुद की जान बचाई और खुद के लिए मदद की, और इसलिए आज वो आउट ऑफ डेंजर हैं और ये बहुत खुशी की बात है। हम तो विश करते हैं बहुत जल्दी ऋषभ पंत न सिर्फ हॉस्पिटल से बाहर आए, हमको मैदान पर भी उनको देखना है। लेकिन एक चीज़, एक चीज़ सर जो हमें आप एक चीज़ देखने को मिलती है कि जो गाड़ी की इंपॉर्टेंस है आपकी लाइफ में, आप गाड़ी कौन सी खरीद रहे हैं, क्या खरीद रहे हैं, इससे मायने नहीं रखता, लेकिन गाड़ी की इंपॉर्टेंस की आप कितनी रोबस्ट, कितनी आ, सेफ गाड़ी खरीद रहे हैं, ऐसे ही मौकों पर परख होती है सर।
Absolutely
हमने देखा कि गाड़ी के आगे से आगे से गाड़ी के परखच्चे उड़ गए, लेकिन हमने देखा जो ड्राइविंग ड्राइविंग जो सीट है बमुश्किल ही पैर तक छू पाया होगा इंजन, मतलब इतना गाड़ी का सेफ्टी का थोड़ा अहमियत नजर आता है सर।
absolutely एब्सोल्युटली वेरी फ्रैंकली पैसे इसी के हैं, पैसे इसी इंजीनियरिंग की है, पैसे यही सेफ्टी सिस्टम्स की है।
हम्म
एंड uh, इस, इसीलिए जो भी गाड़ी खरीदे, मतलब टू व्हीलर खरीदे, फोर व्हीलर खरीदे, you have to buy the vehicle with the latest safety systems. वो बहुत इंपॉर्टेंट है। अब गाड़ी के सिर्फ वेट से गाड़ी रोबस्ट नहीं बनती है, गाड़ी की कंस्ट्रक्शन से गाड़ी रोबस्ट बनती है। किस तरीके से बनाया गया है, उसके क्रैश जोन्स कहाँ पर है, उसकी इंजीनियरिंग कैसी है और उसमें सेफ्टी सिस्टम्स क्या लगाए गए हैं। उसमें अब वो चला रहे थे शायद जीएलई, तो तो उसमें तो the latest absolute high end electronic safety systems होंगे जो कि एक्टिवेट हो चुके होंगे तब तक, जैसे ही पहला मतलब जब उन्होंने मारा होगा डिवाइडर को। लेकिन अगर उतना एक्सपेंसिव व्हीकल भी नहीं है, फिर भी आपको ये गाड़ी, आपको गाड़ी वही लेनी चाहिए जिसमें एयरबैग्स हों, सीट बेल्ट्स तो आजकल आते ही हैं, और जिसमें जितनी ज़्यादा सेफ्टी सिस्टम्स हों वो हों गाड़ी में। और एक और चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है, गाड़ियों की आजकल हालांकि गवर्नमेंट की कोई क्रैश टेस्ट रिपोर्ट तो आती नहीं है, इंडिपेंडेंट बॉडीज की क्रैश टेस्ट रिपोर्ट्स आती हैं।
हम्म हम्म
उस क्रैश टेस्ट रिपोर्ट्स पे जाना चाहिए आदमी को, जरूर जाना
बिल्कुल मैं वैसे सर आ, मेरा आखिरी सवाल ही था, लेकिन मैं एक लगे हाथ आपसे पूछना चाहता हूँ, क्योंकि लास्ट टाइम हमने इस पे शो भी किया था और हमें थोड़ा सा बड़ा चौंकाता भी है कुछ कम। मैं किसी कंपनी का नाम नहीं ले रहा हूँ यहाँ पे, आप भी जानते हैं, दर्शक भी जानते हैं, काम ले, नाम लेने से फ़ायदा नहीं है क्योंकि बयान शायद एक कंपनी की तरफ से आया हो, लेकिन एक सबटेक्स्ट जो है, सोच जो है सारी कंपनियों के रहता है, और वो यही रहता है कि इस तरह के क्रैश टेस्ट, सेफ्टी फीचर्स के लिए इंसिस्ट ना करे सरकार। खास तौर से उनको ये लगता है कि उनका बिजनेस प्रभावित होगा, जो एंट्री लेवल पैसेंजर्स हैं वो उनसे छिटक जाएंगे, गाड़ियां महंगी हो जाएंगी, सेंटिमेंट पर असर पड़ेगा। मुझे लगता है सर आज सीख लेनी चाहिए उन कंपनीज को भी।
जरूर लेनी चाहिए। और ये सिर्फ ये स्पेसिफिक accident की वजह से नहीं, the fact that हमारे देश में हर साल डेढ़ लाख लोग road accident से मरते हैं, और उसमें अगर कार का देखें तो उसमें कितना आपने आंकड़े बताए हैं, सीट बेल्ट के वजह से चालीस चालीस हजार इंजरीज और करीबन सोलह हजार deaths because of seat belts.
एब्सोल्युटली,
तो अगर कोई मैन्युफैक्चरर ये बोलता है कि सेफ्टी सिस्टम्स लगाने से और क्रैश टेस्ट नॉर्म्स डालने से गाड़ियां एक्सपेंसिव हो जाएंगी, तो गाड़ियां एक्सपेंसिव होने दीजिए। और अगर वो सोचते हैं कि वो लॉबी करके ये नॉर्म्स को वो मैंडेटरी नहीं बनाएंगे, तो क्या होगा कि इवेंचुअली आज का जो कंज्यूमर है वो बीते दिन से बहुत ज़्यादा अवेयर है।
बिल्कुल,
वो सोशल मीडिया पे देखता है, वो सब जगह सुनता है, वो आप जैसे प्रोग्राम्स करते हो वहां पे सुनेगा, उसको मालूम चल जाएगा कि मुझे वही गाड़ी लेनी चाहिए और मैं चेक करूंगा कि इसकी सेफ्टी रेटिंग क्या है। तो अगर इस फलाने ब्रांड की गाड़ी की सेफ्टी रेटिंग एक स्टार है और उसकी तीन स्टार है और उसके लिए मुझे दस से पंद्रह या बीस हजार रुपए ज़्यादा देने पड़ते हैं, मैं दूंगा, क्योंकि मेरी लाइफ प्रेशस है, मेरे साथ जो जाते हैं गाड़ी में उनकी लाइफ प्रेशस है, और वेरी फ्रैंकली सड़कों पे दूसरे जो लोग हैं उनकी भी लाइफ प्रेशस
एब्सोल्युटली सर। और हमने आपके साथ भी और दूसरी चर्चाओं में भी ये पाया है कि बहुत हाई एंड गाड़ियों की तो हम बात नहीं कर रहे, लग्जरियस गाड़ियों की बात नहीं कर रहे, लेकिन एंट्री लेवल गाड़ी को भी अगर आप बहुत ज़्यादा सेफ बनाने की कोशिश करते हैं तो इतना ज़्यादा पैसा नहीं बढ़ जाता है। और ये कंज्यूमर पे छोड़ दीजिए ना, कंज्यूमर पे छोड़िए, आप पैसा मांगिए उनसे, मांगिए कि भाई हमको सेफ्टी के लिए आपका खर्चा लगा है तो आप कंज्यूमर देगा उसको अपनी सेफ्टी के बाद।
है। एब्सोल्युटली। देखिए आज आज जैसे जब आप खाना खाने जाते हो बाहर बच्चों के साथ, आप खुद अगर जाते हो तो आप सोचते हो चलो यार बाहर सड़क पे किसी ढाबे पे खा लूं या फिर किसी रेडी वाले से कुछ खा लूं।
जी।
आप अपने बच्चों को वहां ले जाओगे क्या? नहीं ले जाते।
Absolutely,
You will take you will take your children to a proper eating place जहां पे क्लीनलीनेस हो, सेफ्टी हो, फूड की क्वालिटी का एक बेसिक एक एक स्टैंडर्ड हो।
बिल्कुल बिल्कुल। और और थोड़ा सा और थोड़ी सी, बिल्कुल सही बात है, और थोड़ी सी किफ़ायती सोच के भी होंगे तो वो हर हर वीकेंड नहीं ले जाएंगे, वो मंथ एंड पे ले जाएंगे, लेकिन वो सही जगह ले जाएंगे।
Leave it leave it leave it to the customer जो आपने बोला।
तो कंज्यूमर के ऊपर छोड़ दीजिए ना आपकी वो कैसे डिसीजन लेता है।
मेरी तो मेरी तो एक और मेरे मेरा तो एक और आर्ग्यूमेंट है इसमें कि अगर आप आज सिर्फ हजार गाड़ी पे एयरबैग्स लगाओगे तो एयरबैग्स का एक पर्टिकुलर प्राइस होगा।
हाँ हाँ
कल अगर आप वही एयरबैग्स एक लाख गाड़ी पे लगाओगे तो प्राइस खुद ब खुद कम हो जाएगा।
बिल्कुल, हाँ <laughs> ये आपने बहुत ही पते की बात बोली वाकई में। अगर सब पे लगने शुरू हो जाए तो स्वाभाविक रूप से उसकी डिमांड जनरेट होगी और, और, और बिल्कुल स्वाभाविक रूप से उसके जो प्राइसेस है वो भी कम हो जाएंगे। तो ये तो आपने बहुत बड़ी बात कह दी।
Absolutely.
तो अब मुझे लगता नहीं है कि कोई लॉजिक रह गया है। अब अगर फिर भी अभी भी ये सोच है तो फिर ऐसी सोच को तो हम क्या ही करें, दूर से सलाम। <laughs> पर बहरहाल बहुत बहुत शुक्रिया sir.
Customer is king, customer is thank you.
Yes sir, thank you so much Avik sir.